अगर आप भी अपने सफ़ेद बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाना चाहते हैं, वो भी बिना किसी हेयर डाई या फिर बिना कलर के, तो ये रेमेडी आपके लिए बिल्कुल बेस्ट है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं तबस्सुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके भी Gray hair होने शुरू हो गए हैं और आप भी मार्केट वाली डाई का यूज़ करते हैं तो अभी से उसे यूज करना बंद कर दें, क्योंकि वो हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। आप किसी भी होम रेमडीज़ का यूज़ करें जो कि आपके बालों के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट हो, आपको उसे यूज करना चाहिए। इसे यूज करने से आपके बाल नेचुरल तरीके से जड़ से काले हो जाएंगे और लंबे समय तक आपके बाल काले रहेंगे। और अगर आप इसका प्रॉपर यूज़ करेंगे तो इसके यूज़ से आपकी हेयर ग्रोथ भी बहुत अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। तो चलिए देर ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है एक लोहे की कढ़ाई। तो ये देखिए, मैंने वॉश करके इसको रखा हुआ था, तो ये इस तरह से इसमें जंग सा लगना शुरू हो गया है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसको साफ़ करो, आप इसमें भी इसे बना सकते हो। तो जैसा कि यहाँ पर मैंने ले लिया है, इसमें आपको एक गिलास भर के पानी ऐड कर लेना है। अगर आप फीमेल हैं तो यहाँ पर एक गिलास पानी का यूज़ करें, अगर आप मेल के लिए इसे बना रहे हो तो आप यहाँ पर आधे गिलास पानी का यूज़ करें। और इसी में आपको यहाँ पर कॉफ़ी ऐड कर लेनी है। कॉफ़ी आपको यहाँ पर एक चम्मच के करीब यहाँ पर ऐड कर लेनी है। जैसे कि यहाँ पर मैंने 2 छोटे पाउच ऐड कर लिया है। और उसके बाद आपको थोड़ा सा इसमें इस तरह से रतनजोत ऐड कर देना है। कॉफ़ी और रतनजोत का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है आपके बालों में। तो इन दोनों चीज़ों को आपका पानी तैयार कर लेना है। इस पानी को आपको कम से कम 3 से 4 मिनट के लिए अच्छी तरह से बॉयल कर लेना है, ताकि इन दोनों का कलर अच्छी तरह से पानी में रिलीज़ हो सके। तो ये देखिए, यहाँ पर इस तरीके से पकाने के बाद ना, जो मैंने इसमें रतनजोत ऐड किया है उसको आपको इस तरह से निकाल लेना है। आप चाहें तो इस पानी को छान भी सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप इसे छानें। इस तरह से भी इसका जो इसमें रतनजोत हमने ऐड किया था निकाल सकते हैं। तो अब ये पानी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसी पानी में आपको यहाँ पर और भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। आपको यहाँ पर हीना पाउडर लेना है, यानी कि हीना मेहंदी आपको जो ग्रीन वाले आती है उसी का आपको यहाँ पर यूज़ करना है। और उसके साथ ही आपको इसको अच्छी से मिक्स कर लेना है। पानी में ना इसको खूब बढ़िया से मिक्स करना है ताकि इसमें गुठलियाँ वगैरह ना रहें। प्रॉपर तरीके से आपको अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे 1 चम्मच भर के आपको आंवला पाउडर। फ्रेंड्स, हीना और आंवला का कॉम्बिनेशन ना बहुत ही ज़बरदस्त होता है। जब दोनों मिक्स होते हैं ना तो इनका एक अलग से ही रिएक्शन होता है। ये आपके बालों पर रेड कलर देने के बजाय ये ब्लैक कलर देते हैं। इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त होता है। अगर आप इसको सही तरीके से रेमेडी को बनाकर यूज़ करेंगे ना तो 100% ये आपके बालों पर बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। फ्रेंड्स, आप सब कमेंट करके ये भी बता दें कि हमारी वीडियोस को किन किन जगहों से देख रहे हैं, ताकि हमें भी पता चले कि हमारी वीडियोस किन किन जगहों पर देखी जा रही हैं।
तो ये देखें फ्रेंड्स, इसको ना आपको इस तरीके से पकाना है और इसकी कंसिस्टेंसी आपको ऐसी रखनी है कि जब ये आप अपने बालों पर अप्लाई करें ना इस मेहंदी को, तो वो आपके बालों पर से टप टप टपके ना, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको अच्छी तरीके से बिल्कुल पका लिया है। बस आपको इसे पकाने के बाद ना यहीं पर आपको गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। और बंद करने के बाद अब इसी तरह से हम इसको ढककर छोड़ देंगे कम से कम 5 से 10 मिनट के लिए। और 10 मिनट बाद ये देखें यहाँ पर हमारी मेहंदी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत ही ज़बरदस्त ये रेडी हुई है बनकर। इस तरीके से देख सकते हैं कि ये इसमें धीरे धीरे ब्लैक कलर आना शुरू हो गया है। फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से इस मेहंदी को तैयार करेंगे ना तो यकीन मानिए ये आपके बालों पर बहुत ही अच्छा कलर देने वाली है, बिल्कुल डार्क कलर देने वाली है। अगर आप इसका एप्लीकेशन ना 2 से 3 बार कर लेंगे ना तो यकीन माने आपके बालों में बिल्कुल ब्लैक जेट कलर आने वाला है। आप चाहें तो इसे हाथों की मदद से लगा सकते हैं या फिर आप इस तरह से कोई भी ब्रश वगैरह ले लीजिए, इससे आप अपने बालों पर अच्छी तरह से लगाइए, बालों की जड़ों से लेकर बालों के लेंथ में, जहाँ भी आपके बाल सफ़ेद हों या फिर नहीं भी हैं तो भी आप उन जगहों पर भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यकीन माने ये रेमेडी आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होने वाली है। इसको आप वीक्स में एक बार लगाएं और महीने में आप इसे कम से कम 2 से 3 बार ज़रूर लगाएं। और जब भी आप इसे अपने बालों पर अप्लाई करें, ऑयल नहीं लगा होना चाहिए। और बालों में अप्लाई करने के बाद बालों में बन बना लें अच्छी से और उसको कम से कम 4 से 5 घंटे के लिए छोड़ दें। और उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश कर लेना है। और जब बाल सूख जाए तो आप अच्छे से बालों में ऑयलिंग कीजिएगा और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में या फिर जब भी आपका दिल चाहे शैम्पू से अपने बालों को वॉश कर सकते हैं। तो रेमेडी आज की कैसी लगी कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। अल्लाह हाफिज़।